हेलो फ्रेंज, वेलकम तु मिना हेल्षेसन, आई लिश्कास साम प्रब्लेम्स अब आवार स्कीन, लाइक इव बी देमेश्ट्व स्कीन, डालनेस अफ इसकीन, एकनी पिम्पल्च, एट एर्से लेके 50 एर्स तक अलाग अलाग एज में अलाग अलाग कारान से एकनी पिम्पल होते हैं, जैसे हर्मोनल इंबलेंस, ओल्यूशन, निल्प्रिशनल चैंज, मेंस्प्रेल इसू और फ्रेंज, काफी लोग जो बीमारी के कारान मेडिशीन लेते रहते हैं, जैसे पेन किलर हो या इंजेक्शन हो ये सब लेते रहते हैं, अल दीज आ कमन कॉज़ेस अफ एकन फ्रेंज, हम लोग जब बाहर जाते हैं, तो बास में जाते हैं, तो बास पकरते हैं, और अगर हम ओफिस में बेखते हैं, तो पूर्शी पकरते हैं, टेबूल को सूते हैं, तो वहाँ पे जितने भी बेक्टेरा जाम सोते हैं, हमारे हाथ में आ जाता हैं, और उस बक्ता हम हेंद को वस नहीं करते हैं तो कभी कभी हम लोग क्या करते हैं हमारे फेस को हम लोग सूर देते हैं और जितने भी बेक्सРЕल बेक्ट्रेया जांस होता है तो हमारे स्किन पे आ जाता है और यह भी एकनी पिम्पल्स का एक काराण है प्रेंज में इन सब के लिए एसा एक प्रोडक लेके आई हूँ जो इंटरनेशनल खोऊए कॉम्पानेशे हैं और यह 100% फेगन है पेराबिन फ्री है तॉक्सिन फ्री है और यह नामबर वन प्रोडक्ट है आप लोग देख सकते हो यह खोऊए मिल्की सोप है यहाँ पे 4 पी का यह सफेस्प्ट है और वन इस बतल प 발생 इन फैकाम इतना अच्छा है जो अपके रूम में आगे से तो रुम को मेहका रहता है इतना बर्या अप्रेगन से तो friends इसका benefit इतना है amazing benefit है तो ये सब हमारे skin को hydrate करता है skin को moisturizer करता है और friends हमारे skin का जो acne होते हैं इसको दूर करने के साथ-साथ facial का काम करता है और हमारे skin को silky and smooth बनाता है और friends it gives us antioxidant effect and it has antibacterial and antifungal property और friends it improves complexion and skin tone vitamin E reducing UV damage to skin it increases supplements of skin तो friends ये gently cleansing करता है हमारे skin को आप लोग जब इसका demodafog होगे तो आप लोग shocking रेजा होगे तो इतना gently ये cleansing करता है और इतना benefit मिलता है तो friends आगले वीडियो में आप लोग के लिए मैं इस सब के उपर demo लेके आ रहे हूं आप लोग जरूर देखिएगा और friends health, beauty और skin इन सब के बारे में आप लोग को जानकारी देती रहूंगी तो friends मेरे सेनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा लाइक कमेंट कर दीजिएगा